इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Tail Press AMS C tablet में दो दवाएं मौजूद हैं, जो high blood pressure को नियंतरित करने में मदद करती हैं. यह रक्त वहिकाओं को relax करके blood pressure कम करता है, जिससे हृदय के लिए पूरे शरीर में रक्त पंप करना आसान हो जाता है, इससे आपमें hot attack या stroke होने का जोखिम कम हो जाएगा. Tail Press AMS C tablet को खाली पेट या खाने के साथ लिया जा सकता है, डॉक्टर की सलाह के अनुसार इसे रोज नियमित रूप से एक तैय समय पर लेना बहतर होता है. डोग्ज आपकी condition और दवा के प्रती आपके response पर निर्भर करेगी. अगर आप बहतर महसूस कर रहे हैं, तो भी इस दवा का सेवन करते रहना महत्वपूर्ण है. आपके blood pressure को कम करके, यह आपके hot attack या stroke की जोखिम को कम करती है. इसलिए, इसे लेना तब तक बंद न करें जब तक कि आपका doctor ऐसा करने के लिए आपको नहीं कहता. आप active रहकर धूमपान बंद कर और कम नमक व कम वसा वाला भोजन लेकर अपनी जीवन शेली में कुछ बदलाव करें. इससे दवा को बहतर तरीके से काम करने में मदद मिलती है. इस दवा के सबसे सामाने side effect में आपके टखनो या पैरों यानि की इडिमा में सूजन, सिर्दर्द, नींदाना, चक्कराना, ठकान और पेट खराब होना शामिल है. चूंकि इससे नींदाना और चक्कराना हो सकता है. इसलिए जब तक यह पता नहीं चल जाए कि यह दवा आपको किस प्रकार प्रभावित करती है तब तक गाड़ी न चलाएं या मान से के कागरता की आवश्यक्ता वाला कोई काम न करें. अगर आप साइड एफेक्ट से परेशान है या इन में कोई सुधार होता दिखाई नहीं देता है तो अपने डॉक्टर से बात करें. इस दवा को लेने से पहले अगर आपको किड्नी या लिवर से समबन्धित कोई समस्या या बहुत अधिक डिहाइडरेशन है तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए. इस दवा का इस्तिमाल करते समय आपको अकसर ब्लड प्रेश चेक कराना होगा और किड्नी फंक्शन का भी टेस्ट कराना पड़ सकता है. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें. और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.